हेलो फ्रेंड्स, मैं रजनी r3 easy cooking में आपका फिर से स्वागत करती हूँ। सबसे पवित्र महीना सावन शुरू हो गया है। मान्यताओं के मुताबिक देवों में देव भगवान शिव जी एक ऐसे देवता हैं जो अपने भक्तों के ऊपर बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि शिव जी कैसे प्रसन्न होते हैं? शिव जी को किस चीज़ का प्रसाद चढ़ाया जाता है? शिव जी की कृपा जल्दी पाने के लिए उन्हें प्रसन्न करना ही एकमात्र उपाय है। सावन के महीने में भगवान शिव को प्रसाद चढ़ाने के लिए खीर बनाई जाती है। कई लोग सावन के महीने को पावन पर्व के रूप में मनाते हैं। सावन के महीने में घर घर खीर बनाई जाती है। आज मैं आपको ऐसी खीर के बारे में बताने जा रही हूँ जिसको भोलेनाथ खूब पसंद करते हैं। आप भी बनाएं इस सावन में खीर। तो चलिए देखते हैं मैंने क्या-क्या लिया। मैंने एक छोटी कटोरी चावल, उससे डबल क्वांटिटी में चीनी, एक लीटर थैली और साथ में एक कच्चा नारियल पानी वाला लिया है। इस नारियल की वजह से ही इस खीर का टेस्ट है ना जो इतना बढ़ जाएगा ना, मतलब समझ लो कि इस खीर की जो ये सीक्रेट इंग्रेडिएंट है ये सिर्फ नारियल, और मेरे सिर्फ चार इंग्रेडिएंट से ये खीर रेडी हो जाएगी, मलाईदार rabri वाली खीर। चलिए पहले इस कुकर में हम इस चावल को धो लेते हैं। चावल को अच्छे से दो तीन पानी से आप धो के, सॉरी दोस्तों मेरी वो क्लिपिंग डिलीट हो गई जिसमें मैंने उसे कुकर को सीटी दी थी। दो सीटी देने के बाद आपको गैस बंद कर लेनी है और फिर उसके ऊपर एक लीटर दूध मिला देना है। फिर मैंने जो ये नारियल ग्रेड किया है ना उसको भी आप इसमें मिला लीजिए। ये खीर कुकर में ही बनेगी, बहुत अच्छी बनती है दोस्तों। कुकर में ही आप खीर बनाइएगा क्योंकि हम पतीले में बनाते हैं तो बहुत टाइम भी लगता है और ये अच्छी बन जाती है। ये देखिए मैंने इसमें नारियल मिला दिया है ग्रेट किया हुआ। आप लोग नारियल को ना मिक्सी में पीस भी सकते हैं, जैसे चटनी बनाते हैं ना आप ऐसे पीस सकते हैं, जिससे कि बहुत ही और ज़्यादा स्मूथ सी हो जाए। बट मुझे वो नारियल थोड़ा क्रंची क्रंची अच्छा लगता है। और मैंने अब इसमें चीनी मिला दी है आधी क्वांटिटी में, क्योंकि वो मेरे मम्मी पापा को शुगर है तो उन्हें खीर थोड़ी कम मीठी चाहिए होती है। हम बाद में ऐड कर लेंगे। और ये देखिए फिर ये हिला दीजिए, अच्छे से हिलानी है ये खीर। और जब आप हिल जाए ना खीर अच्छे से तो उसको आप थोड़ा सा मीडियम आंच कर लीजिए, उसका जो फ्लेम है मीडियम रखिए। हर दस मिनट में आपको खीर चेक करते रहना है कि नीचे चिपक तो नहीं रही है, अच्छे से पक रही है ना, मतलब वो जो दूध है उसका अच्छे से थोड़ा और पकना चाहिए। और ये देखिए दोस्तों, हर पंद्रह मिनट में मैंने दस मिनट में मतलब जब खीर को चेक किया ना तो मेरी खीर आधे घंटे में ऐसी हो गई है, इस तरीके से रेडी हो गई है। लग रही है ना पूरी मलाईदार रबड़ीदार खीर, rabri वाली खीर। आप एक बार खाएंगे ना दोस्तों तो आप इसी टाइप से खीर बनाएंगे कुकर में, वो भी बहुत जल्दी बन जाती है आधे घंटे में। मैंने भोले शंकर को प्रसाद चढ़ा दिया है। अब मैं ये अपनी बेटी को टेस्ट कराने ले जाती हूँ, देखती हूँ कैसी लगती है उसे। आज उसका भी व्रत है। हेलो बेटा,
हेलो।
ये खीर टेस्ट करके बताओ कैसी बनी है।
अच्छी बनी है। तो दोस्तों, अगर आप भी चाहते हो ऐसी tasty खीर खाना तो आप इसी तरीके से खीर बनाइएगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये खीर पसंद आती है मेरी तो प्लीज़ इस recipe को मेरे शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करें। हर हर महादेव।